श्री गनेशाय नमाहा, नमशकार दोस्तो दोस्तो, चंद्रमा हमारे देनिक राशी फल में काफी महत्व रखते है धाई दिन में चंद्रमा अपना स्थान बदल देते है उसी साब से हम पर चंद्रमा का अच्छा या बुरा प्रभाव दिखता रहता है और उसी तरह से हमारा दिन भी गुजरता है तो चलिए देखते हैं इस दिन चंद्रमा आप पर किस तिरे का प्रभाव डालने वाले है इस दिन चंद्रमा आपकी कुंडली में चोथे भाव में रहेंगे जी हाँ, चोथे भाव में चंद्रमा का होना अच्छा नहीं होता, तो इस दिन आपको थोड़ा साउधान रहना जरूरी होगा, साउधान अबरतनी जरूरी होगी, ये समय आपके लिए मिला जुला भी साबित हो सकता है, इस दिन अगर आप पैसों का निवेश करना चाहते है तो सोच समझ कर करें, और अगर टाल दे तो बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा, इस दिन आपको सिरदर्थ की शिकायत रह सकती है, आप मानसी कुरूप से थोड़े परिशान दिख सकते हैं, इस समय में चंद्रमा आपके मस्तिश को प्रभावित करेगा, और चंद्रमा क स्तिती अच्छी नहीं है, आपके कामों में रुकावटे आएगी, लेकिन समय बहुत बुरा भी नहीं होगा, साउधानी बरतनी ज़रूरे रहेगी, नहीं तो आप किसी गलत नतिये पर पहुच सकते हैं, इस समय में आपके बिजनेस के क्षेतर में दिन ठेक ठाक सा रहेग इस समय में आपके नोकरी के क्षेतर में, आपके काम के क्षेतर में काम का प्रेशर आप पर ज्यादा रहेगा, लेकिन आपके काम की प्रशन सा भी होगी, इस समय में आपके बौस के साथ रिष्टे अच्छे रह सकते हैं, इस समय में आपके भोतिक सुकों में रुद्धी ह कोई नया सामान घर आ सकता है इस समय में आपकी इच्छाए कई मामलों में पूरी हो सकती है अगर स्टूडन्स की बात करें तो स्टूडन्स के लिए ये समय मिला-जुलासर हेगा ना ज्यादा अच्छा ना ही ज्यादा बुरा आप पढ़ाई में पूरी तरीके से दिनिया में ज्यादा रहेगा और फिर पढ़ाई करना थोड़ा मुश्किल हो सकता है लेकिन ठान ले निश्चे कर ले तो आप कोई भी चीज कर सकते हो और आज आप जितने भी विद्या ग्रहन करोगे वो आपके काम जरूर आएगी ये एक खास बात रहेगी आपकी मैरिड इस समय में बहुत अच्छे रहेगी पाटनस एक दुसरे को बहुत अच्छे तरे से समझ लेंगे मैरिड लाइफ एंजॉय करने के लिए समय अनुकुल है अगर लव लाइफ की बात करते हैं तो लव लाइफ के लिए भी आज का दिन आनन से बरा रहेगा रोमैंस से बरा र मेल रहेगा आज आपकी सेहत भी ठीक ठाक रहेगी फिजिकली आप काफी फिट रहोगे लेकिन मेंटली थोड़ा डिस्टर्ब रह सकते हो बाकी स्वास्ते से जुड़ी कोई समस्या नहीं रहेगी पूरानी परिशानियों में भी आपको आराम मिल सकता है इस दिन आपके ल राशी फल परिणाम में बदलाव दिख सकता है इसलिए राशी फल को एक मार्ग दर्शन के तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा